नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं UP Police जो असिस्टेंट ऑपरेटर का आज 3 फरवरी 2024 को प्रथम पारी में एग्जाम कंडक्ट हुआ है, जो सीबीटी ऑनलाइन एग्जाम है। इस सेट में पूछे गए GK, साइंस और हिंदी के टोटल 48 सवाल अपन एक्स्ट्रा फैक्ट साइज जानने वाले हैं। आज GK के लगभग 15 क्वेश्चंस मिले हैं, साइंस के भी 15 क्वेश्चंस मिले हैं और हिंदी के बाकी जो बचे हुए सवाल लगभग 20 के आसपास। ये एकदम रियल और ऑथेंटिक सवाल जो बने मिले हैं वही आपके सामने रख रहा हूँ, इसलिए वीडियो डिले हो जाता है, सवाल को वेरीफाई करने में थोड़ा टाइम लग जाता है। स्पेशल thanks यहाँ पर नितेश काटियार का, जिन्होंने प्रथम शिफ्ट के सवाल वेरीफाई किए और रियल सवाल भेजे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए सवाल भेज सकते हो, इसके लिए आपको Telegram से जुड़ना होगा। जैसे ही एग्जाम खत्म होता है Telegram पर सवाल सेंड करने की लिंक मिल जाती है और उसकी पीडीएफ फाइल भी कल मॉर्निंग में आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी। तो Telegram से जुड़ जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर डायरेक्टली सर्च करके भी आप ज्वाइन कर सकते हो। तो देखते हैं आज आपका पहला सवाल। शुरुआत करते हैं GK के सवालों के साथ, उसके बाद देखेंगे अपन साइंस के सवाल और लास्ट में हिंदी के सवाल। तो पहला सवाल यहाँ पर जनरल नॉलेज का, दहेज उत्पीड़न संबंधित धारा कौन सी है? तो दो धारा सामने आती है, एक दहेज हत्या की, एक दहेज उत्पीड़न की। आपको दहेज उत्पीड़न का पूछा है तो ये धारा चार सौ अट्ठानवे ए हो जाएगी और दहेज उत्पीड़न के बाद हदी हत्या कर दी जाती है तो धारा लगती है तीन सौ चार बी। तो तीन सौ चार बी में दहेज हत्या का प्रावधान है, जिसमें कम से कम सात साल की सज़ा है वो मिल जाती है। और दहेज हत्या के केस में ये देखा जाता है यदि किसी ऐसी महिला की संदिग्ध परिस्थिति में मृत्यु होती है जिसका विवाह सात साल है, इससे कम समय में हुआ है, यानी शादी के सात साल के दौरान यदि किसी महिला की संदिग्ध स्थिति में मौत हो जाती है तो पति और उनके ससुराल वालों पर दहेज हत्या का मामला बन सकता है तीन सौ चार बी के तहत। अब यहाँ पर यदि दहेज के लिए उत्पीड़ित किया जाता है दहेज मांगने के केस में तो चार सौ अट्ठानवे ए धारा लगती है, जिसमें तीन साल की कैद का प्रावधान है। अब दहेज निरोधक कानून कौन सा है? तो उन्नीस सौ इकसठ है दहेज निरोधक कानून, जो दहेज लेना और दहेज देना दोनों ही जुर्म इसके तहत बताया गया है। तो नेक्स्ट वाले यहाँ पर देखते हैं, सवाल पूछा है कि सार्वजनिक स्थल पर बारूद लाने पर सजा का प्रावधान क्या है? तो सार्वजनिक पब्लिक पैलेस पर यदि गोला बारूद अपन लेकर जाते हैं बिना लाइसेंस के, इस टाइप से इनका एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं, तो यहाँ पर आर्म्स एक्ट की धारा 25 लग जाती है। आर्म्स एक्ट की धारा 25 के तहत कम से कम सात साल की सज़ा है और अधिकतम आजीवन कारावास की सज़ा दी जाती है। तो धारा 25 का क्लोज वन में क ख ग में यहाँ पर अपराध में अलग अलग अपराध के केस में गिरफ्तार किया जाएगा और उससे कम से कम सात साल की सज़ा का प्रावधान है। और ये जो आर्म्स एक्ट आया था ये उन्नीस सौ उनसठ की धारा यहाँ पर लगती है। नेक्स्ट वाले यहाँ पर आपको पूछा है, अगला सवाल देखें उससे पहले टेक्स्ट बुक की एक बेहतरीन डील। यदि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, चाहे पुलिस की कर रहे हो, रेलवे एग्जाम आने वाला उसकी कर रहे हो, एसएससी की कर रहे हो, सभी एग्जाम्स के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको मिल जाते हैं। जो भी एग्जाम आए एक बार पास ले ले तो आप मॉक टेस्ट दे पाएंगे। और इस मॉक टेस्ट में क्या खासियत है, तो यहाँ पर इनका एक फीचर है Pass Pro. इसके तहत प्रीवियस ईयर के जो भी ऑनलाइन एग्जाम हुए या ऑफलाइन हुए उनके पेपर आप मॉक टेस्ट के रूप में दे सकते हो। तो प्रीवियस ईयर के पेपर एज ए आपका अच्छा खासा एक्सपीरियंस मिलेगा, एग्जाम जैसा पेपर रहेगा और अनुभव ज़्यादा हो जाएगा। तो आप कहेंगे एग्जाम से पहले आपने कितने एग्जाम अटेम्प्ट करके उसका एनालिसिस किया है बेहतर ढंग से, जो गलतियों में सुधार किया है और एक्यूरेसी मेंटेन करते हुए टाइम मैनेजमेंट को बेहतर करते हुए यदि आपने स्मार्ट वे के तौर पर तैयारी की है टेस्टबुक पास प्रो लेकर तो ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा। अभी आप टेस्टबुक पास प्रो में कूपन कोड TTGK अप्लाई करके एक्स्ट्रा डिस्काउंट ले सकते हो बारह परसेंटेज का। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है कैसे आपको टेस्टबुक पास प्रो लेना है वो भी Demo Video आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी टेस्टबुक ऐप में जाना है, टेस्टबुक पास वाले सेक्शन में आप कूपन अप्लाई कूपन में TTGK यूज़ करके आज इस डील को एक साल की वैलिडिटी के साथ में ग्रैब कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए आप चेक कर सकते हो इसका डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पर सात सौ एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही पास में आपको मिल जाएंगे। अगला सवाल है, पश्चिम बंगाल में कौन-कौन सी भाषाएं बोली जाती है? पश्चिम बंगाल में दोस्तों विशेषकर यहाँ की जो सरकारी भाषाएं हैं ना वो है बंगाली और इंग्लिश, दो ऑफिशियल लैंग्वेज है। इसके अतिरिक्त पश्चिम बंगाल में हिंदी, ओडिया, संताली, कुड़माली, उर्दू, पंजाबी, कामतापुरी और नेपाली भाषा भी बोली जाती है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं यहाँ पर, क्या केंद्र सरकार राज्य सरकार की सिफारिश पर सिविल सर्वेंट का ट्रांसफर या नियुक्ति कर सकती है? तो यहाँ पर एक दोस्तों अनुच्छेद आता है तीन सौ नौ, अपने भारत के संविधान का आर्टिकल तीन सौ नौ कहता है कि संघ या राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की भर्ती और सेवा की शर्तें हैं वो किस टाइप से रहेगी कि संविधान के उपबंध के अधीन समुचित विधानमंडल के अधिनियम संघ या किसी राज्य की कार्यकलाप से संबंधित लोक सेवाएं और पदों के लिए भर्ती का और नियुक्त व्यक्तियों की सेवा की शर्तों का विनियमन कर सकेंगे। यानी जो विधानमंडल है, यानी जो भी राज्य हैं उसके द्वारा यदि एक्ट लाया जाता है, कानून पास किया जाता है, तो उस कानून के जो नियम शर्तें हैं वो उस पूरी भर्ती प्रक्रिया सेवा शर्तों के लिए लागू रहेंगे संघ और राज्य के केस में। परंतु यदि इस प्रकार का विधानमंडल में कानून नहीं लाया जाता है तो संघ के केस में यहाँ पर जो सेवा की शर्तें हैं वो राष्ट्रपति के अधीन है और राज्य के केस में राज्यपाल के अधीन रहेगी जब तक कानून नहीं आता है। नेक्स्ट अपना है राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा समन्वयक कौन है? तो राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा समन्वयक यानी नेशनल साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर के जो कोऑर्डिनेटर हैं, समन्वयक हैं, वो वर्तमान में lieutenant general M U Nair है। कौन है? एम यू नायर है वर्तमान में राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा समन्वयक। तो नेशनल साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर जो एन ट्रिपल सी है, इनके कोऑर्डिनेटर हैं एम यू नायर। इसके प्रथम कोऑर्डिनेटर कौन थे? तो गुलशन राय थे। और ये राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा जो सेंटर है ये किसके अधीन आता है? तो ये इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मंत्रालय के अधीन। एनएसजी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, तो एनएसजी का आपको पूछा क्या कार्य है? तो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का कार्य क्या रहता है? भारतीय आतंकवाद निरोधक और विशेष अभियान इकाई है, यानी ये जो इकाई है आतंकवादी गतिविधियों से निपटने और आंतरिक गड़बड़ी से राज्यों की रक्षा करने के लिए इसकी गठन है, जो एनएसजी का गठन है वो सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद किया गया था। तो ये गृह मंत्रालय के अधीन एक आतंकवाद रोधी इकाई है जिसे ब्लैक कैट्स के नाम से भी जानते हैं। भारत में आईबी की स्थापना किस आंदोलन के बाद हुई? तो यहाँ पर है सिपाही विद्रोह। अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह के बाद में आईबी की स्थापना हुई थी अठारह सौ सत्तासी में। तो 23 दिसंबर अठारह सौ सत्तासी को इंटेलिजेंस ब्यूरो की स्थापना, जब आईबी की स्थापना हुई थी तो इसके दो काम थे, एक तो आंतरिक सुरक्षा, एक बाह्य सुरक्षा। आंतरिक और बाह्य दोनों की ये एक तरीके से एजेंसी थी, खुफिया एजेंसी थी। और जैसे ही उन्नीस सौ बासठ का भारत चीन युद्ध हुआ और उसके बाद उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ, इसमें इस आईबी को कुछ सफलता हासिल नहीं मिली थी, खुफिया इनपुट नहीं मिले थे, जिसके तहत इसको बाह्य जो विदेशी मामले हैं खुफिया एजेंसी के रूप में काम करने की जिम्मेदारी से हटाकर इसको केवल आंतरिक खुफिया एजेंसी के रूप में जिम्मेदारी दी गई है। और वर्तमान में इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो डायरेक्टर है ना, वो तपन कुमार डेका है। और आपको बता दूं, बाहरी सुरक्षा पर नजर रखने के लिए जो खुफिया एजेंसी है वो रो है। क्या है? आर ए डब्ल्यू यानी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अठारह सौ सत्तासी में आईबी की स्थापना की गई थी। बारह जनवरी को कौन सा दिवस अभी हाल ही में मनाया गया? बारह जनवरी को दिवस, ये दिवस है राष्ट्रीय युवा दिवस। तो राष्ट्रीय नेशनल यूथ डे है, ये बारह जनवरी को स्वामी विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद जिनका जन्म अठारह सौ तिरसठ में बारह जनवरी को हुआ था कोलकाता में। और स्वामी विवेकानंद का एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है कि उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य न प्राप्त हो जाए। अब स्वामी जी ने, विवेकानंद जी ने एक और स्टेटमेंट दिया था, जब कोई नई चीज़, नया नियम वगैरह कुछ आता है ना, सबसे पहले तो उसका मजाक बनता है, मजाक के बाद उसका विरोध होता है, ये अपन देखने का मिलता है हकीकत में, और विरोध के बाद उसको स्वीकार कर लिया जाता है। तो ये भी विवेकानंद का कथन है। और जो राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं बारह जनवरी को, इसकी शुरुआत उन्नीस सौ पचासी में हुई है, पहली बार मनाया गया। भारत के अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल कितना होता है? अब अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल है, महान्यायवादी का कार्यकाल है, ये फिक्स नहीं है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रहते हैं, राष्ट्रपति की जब इच्छा है उन्हें हटा भी सकते हैं। तो जो भारत के अटॉर्नी जनरल हैं, ये संविधान जो धारा है यानी संविधान का अनुच्छेद क्षेत्र के तहत नियुक्त किए जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा और उनकी प्रसाद पर्यंत इच्छा अनुसार रहते हैं। उत्तराखंड में कुल कितनी स्थानीय भाषाएं या बोलियां बोली जाती है? प्रत्येक सेट में ये सवाल आ रहा है, तो सभी राज्यों की जो लोकल लैंग्वेज के नंबर्स हैं उसका जल्दी वीडियो देखने को मिलेगा, थोड़ा टफ रहता है ये सवाल। तो उत्तराखंड में कुल कितनी स्थानीय भाषाएं या बोलियां बोली जाती है? तो टोटल तेरह उत्तराखंड में बोलियां बोली जाती हैं। इससे पहले छत्तीसगढ़ का भी आया था। नंदवंश का संस्थापक कौन था? नंदवंश महापद्म नंद थे। नंदवंश की स्थापना है 345 ईसा पूर्व में महापद्मानंद के द्वारा शिशुनाग वंश के अंतिम शासक महाराजा महानंदी की हत्या करके की गई थी। नंदवंश ने 343 से 321 ईसा पूर्व के बीच में उत्तरी भारत में मगध पर शासन किया था। इसी राजवंश का अंतिम शासक नंदवंश का था धनानंद। और नंदवंश के बाद वंश आया था दोस्तों मौर्य वंश। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे और मौर्य वंश का शासनकाल रहा 322 से एक ईसा पूर्व। अब और भी वंश यहाँ पर आप देख सकते हो, नंद वंश से पहले था शिशुनाग वंश है। अब इनकी राजधानी है ये और ये इनके संस्थापक है। हर्यक वंश की राजधानी राजगृह, पाटलिपुत्र और संस्थापक कौन थे? बिंबिसार। इसी प्रकार शिशुनाग वंश के संस्थापक शिशुनाग है, राजधानी पाटलिपुत्र वैशाली। नंद वंश के महापद्मानंद, मौर्य वंश के चंद्रगुप्त मौर्य, शुंग वंश के संस्थापक है पुष्यमित्र शुंग, विदिशा राजधानी। कण्व डायनेस्टी के संस्थापक वसुदेव है, सातवाहन वंश के सिमुक है, राजधानी पैटन है। चेदी वंश के संस्थापक महामोघवाहन है। नेक्स्ट अपन सवाल देखते हैं, जीएसटी सर्वप्रथम किस बिल द्वारा लोकसभा में पेश किया गया था? जीएसटी जो बिल आया था ना वो 122वां था। 122वां संविधान संशोधन बिल था, विधेयक था, 2014 में आया था और ये बिल एक्ट के रूप में बना 2016 में और लागू हुआ 2017 में। 1 जुलाई 2017 को जीएसटी लागू हुआ। इससे पहले 2014 में 122वां संविधान संशोधन बिल आया जो 19 दिसंबर 2014 को उस समय वित्त मंत्री अरुण जेटली के द्वारा लोकसभा में पेश किया गया और 6 मई 2015 को सदन द्वारा इसे पारित किया गया। राज्यसभा की चयन समिति ने 2015 को 22 जुलाई को विधेयक पर अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। उसके बाद विधेयक 3 अगस्त 2016 को राज्यसभा द्वारा पारित हुआ और संशोधित विधेयक 8 अगस्त 2016 को लोकसभा ने पारित किया। तो लोकसभा में जीएसटी बिल 8 अगस्त 2016 को, 3 अगस्त 2016 को राज्यसभा में और 8 सितंबर 2016 को राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने इसकी सहमति दी और उसी तारीख से भारत के राजपत्र में इसे अधिसूचित किया गया 8 सितंबर 2016 को और 1 जुलाई 2017 को जीएसटी लागू हुआ। अब यहाँ पर राष्ट्रपति की अधिसूचित में 50 परसेंटेज राज्यों का अनुसमर्थन आवश्यक था और ये 8 सितंबर 2016 को मंजूरी मिली इसकी। नेक्स्ट अपना एक सवाल था, एग्जैक्टली जिनको पता बताना, इंटरनेशनल मानवाधिकार से कुछ सवाल पूछा गया था, कुछ अंग से संबंधित सवाल था, एग्जैक्टली क्या था जिन्होंने एग्जाम दिया बताना। अब एक सवाल देखिए, घरेलू हिंसा में महिला संरक्षण अधिनियम 2005 कौन सी धारा से संबंधित है? घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम, घरेलू हिंसा महिला संरक्षण अधिनियम 2005 है, इसकी धारा से सवाल है तो एग्जैक्टली क्या था? कुल सैंतीस धारा है घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम। कौन सी धारा से पूछा है? घरेलू हिंसा की परिभाषा पूछा तो वो धारा तीन है और ये जो घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण एक्ट 2005 लागू हुआ है 26 अक्टूबर 2006 को। तो ये थे आपके जीके के सवाल। अभी कंटिन्यू करते हैं साइंस के सवाल। सवाल पूछा गया है जूल और अर्ग के बीच में क्या संबंध है? तो जूल और अर्ग की बात करें तो एक जूल में 10 की घात सात अर्ग होते हैं। कितने होते हैं? एक जूल में 10 की घात सात अर्ग। और इस अर्ग को आप कह सकते हो KG metre square per second square, kilogram metre square per second square है। ये अर्ग को इस यूनिट में भी डिनोट कर सकते हो। अब न्यूमेरिकल से चार से पाँच सवाल पूछे गए हैं, जिसमें एक न्यूमेरिकल आपके ओम का नियम था, V बराबर I R से न्यूमेरिकल पूछा गया था। तो ये कोई न्यूमेरिकल में वैल्यू पुट करके आपका आया था, एग्जैक्टली आप बता सकते हो जिन्होंने एग्जाम दिया है प्रथम पारी में।
नेक्स्ट यहाँ पर साइंस का एक जेनर डायोड से सवाल पूछा गया है। जेनर डायोड की बात करें तो ये धारा की दिशा बदलने का काम करता है, यानी एक ऐसा अर्धचालक उपकरण है जो करंट को दोनों दिशाओं में प्रवाहित करने की अनुमति देता है। ये चाहता है तो करंट आगे भी जाए पीछे भी जाए, जिस भी डायरेक्शन में ये बदलना चाहता है जेनर डायोड बदल सकता है। लेकिन होता क्या है, जब वोल्टेज ज़्यादा हो जाता है उस केस में धारा को ये वापस रिवर्स कर देता है, दूसरी डायरेक्शन में भेज देता है ताकि कोई उपकरण खराब ना हो। तो जेनर डायोड यदि वोल्टेज ब्रेकडाउन वोल्टेज, जिसे जेनर नी वोल्टेज या जेनर वोल्टेज भी कहा जाता है, तो ज़्यादा वोल्टेज के केस में उल्टी दिशा में ये धारा को बहने की अनुमति देता है ये डायोड। ये है जेनर डायोड जो दोनों डायरेक्शन में धाराओं को चलने की अनुमति देता है। नेक्स्ट यहाँ पर एक और अलग सवाल पूछा गया, निग्राहिता से सवाल पूछा गया है। निग्राहिता का मात्रक क्या है? निग्राहिता का मात्रक दोस्तों एम्पियर पर मीटर है। क्या है? एम्पियर पर मीटर। और इसका मात्रक ऑर्स्टेड भी है, ऑर्स्टेड ने खोजा तो ऑर्स्टेड भी इसका मात्रक है, एम्पियर पर मीटर तो है ही है। निग्राहिता किसी चुंबकीय पदार्थ की उस क्षमता की माप है जिससे वह पदार्थ किसी बाहरी चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर बिना चुंबकित हुए रह सकता है। तो बिना विचुंबकित हुए वो पदार्थ रह जाए, यानी चुंबकीय गुण नष्ट हो जाए, तो वो उसकी पावर है, उसकी क्षमता है, उस चुंबकीय पदार्थ की क्षमता जो चुंबकीय पदार्थ है और चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर बिना भी चुंबकित हुए रह सकता है, तो ये उसकी क्षमता कैपेसिटी है, निग्राहिता कहलाती है, जिसको एम्पियर पर मीटर में डिनोट किया जाता है। अब आपको बता दूं, एक होती है चुंबकीय धारणशीलता, यानी चुंबकीय तीव्रता का मान शून्य होने पर, यानी चुंबकीय बिल्कुल नहीं है गुण, चुंबकत्व गुण नहीं होने के बावजूद इन इस पदार्थों में अवशेष चुंबकीय प्रेरण को उस पदार्थ की चुंबकीय क्षेत्र से बाहर है, फिर भी उसमें कुछ समय के लिए चुंबकीय जो प्रेरण रहता है वो चुंबकीय धारणशीलता कितने समय तक उसको वो धारण करता है। अब यहाँ पर एम्पियर पर मीटर आपकी थी निग्राहिता की यूनिट। अब चुंबकत्व की यूनिट भी एम्पियर पर मीटर होती है। चुंबकत्व निग्राहिता की यूनिट है वो एम्पियर पर मीटर ही होती है। पारगम्यता की ऐसा यूनिट होती है टेस्ला मीटर पर एम्पियर। तो टेस्ला मीटर पर एम्पियर होती है पारगम्यता की ऐसा यूनिट। चुंबकीय क्षेत्र की ऐसा यूनिट होती है टेस्ला। नेक्स्ट अपन सवाल देखते हैं, सबसे ज़्यादा आवृत्ति किन किरणों की होती है? सबसे अधिक आवृत्ति होती है दोस्तों गामा किरणों की आवृत्ति सबसे अधिक होती है। तो गामा रे की फ्रीक्वेंसी सबसे अधिक, जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे अधिक उसका वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य सबसे कम है। तो आपको पूछ रहे किसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, तो गामा का तरंग दैर्ध्य सबसे कम, और जिसकी आवृत्ति अधिक है उसमें ऊर्जा भी अधिक होगी है। तो उच्चतम ऊर्जा वाली जो किरणें हैं ना वो गामा रे है। गामा में ऊर्जा बहुत अधिक होती है, आवृत्ति बहुत अधिक होती है, तरंग दैर्ध्य कम होती है। सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होती है, तो वो होती है दोस्तों रे, रेडियो वेव की। रेडियो वेव की वेवलेंथ सबसे अधिक होती है। तो इसका जो चुंबकीय स्पेक्ट्रम है इसमें आप देखेंगे रेज की, तो तरंग दैर्ध्य का बढ़ता क्रम आप देख पा रहे हो नीचे, यानी सबसे कम तरंग दैर्ध्य है गामा किरणों की और सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य है रेडियो वेव। तो सबसे लंबी दूरी तय करती है रेडियो वेव और सबसे कम दूरी तय करती है गामा किरणें। गामा किरणों के बाद तरंग दैर्ध्य का बढ़ता क्रम आप देखेंगे यहाँ पर एक्स किरणें है, गामा के बाद जस्ट एक्स रे है, इसका जस्ट उल्टा होगा वो क्रम होगा फ्रीक्वेंसी का, यानी गामा किरणों की फ्रीक्वेंसी सबसे अधिक, लेकिन गामा किरणों की वेवलेंथ सबसे कम है। अब गामा किरणों की वेवलेंथ सबसे कम, उसके बाद एक्सरे है, एक्सरे के बाद वेवलेंथ यहाँ पर पराबैंगनी किरणों की है, फिर बीच में दृश्य प्रकाश है, उसके बाद आवृत किरणें हैं, माइक्रो तरंगे और सबसे हाईएस्ट वेवलेंथ रेडियो तरंगे की, और इसका उल्टा है यानी सबसे अधिक फ्रीक्वेंसी या फिर सबसे अधिक ऊर्जा है वो गामा किरणों की है और सबसे कम ऊर्जा है वो रेडियो तरंगों की है। नेक्स्ट अपना सवाल देखते हैं, सोडियम किस परिवार का? तो सोडियम आता है दोस्तों कौन से ग्रुप? ग्रुप वन ए में जो एल्कली मेटल है ना, क्षार धातुएं, उनमें सोडियम भी है। ये क्षार धातुएं ग्रुप वन ए में hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम आ जाते हैं। ये सभी उपनाम है समूह का। पीरियोडिक टेबल में प्रथम समूह को क्षार धातु के नाम से जानते हैं, ग्रुप टू को क्षारीय मृदा धातु, ग्रुप तेरह जो पी ब्लॉक है उसका पहला तेरह तेरहवा ग्रुप उसको बोरॉन समूह कहते हैं, चौदहवां ग्रुप है कार्बन समूह, पंद्रहवां ग्रुप है नाइट्रोजन समूह, सोलहवां ग्रुप को कैल्कोजन या चैल्कोजन्स कहते हैं, सत्रहवां हेलोजन, अठारहवां नोबल ग्रुप है। नेक्स्ट अपना है न्यूमेरिकल का सवाल, यहाँ पर भी पूछा है कि F बराबर एम ए, बल पर आधारित एक न्यूमेरिकल था और एक न्यूमेरिकल आपकी कार्य पर आधारित था। W बराबर क्या होता है? कार्य बराबर बल गुणा यानी F गुणा जो विस्थापन है या फिर दूरी है, तो बल गुणा विस्थापन होता है कार्य। अब यहाँ पर F के स्थान पर यदि मैं एम जी ले लूँ और फिर दूरी को H ले लूँ तो एम जी एच भी हो सकता है, इस पर भी एक न्यूमेरिकल था। चुंबकीय फ्लक्स का ऐसा ही मात्रक आपको पूछा है, तो चुंबकीय फ्लक्स का यदि पूछा है ना तो चुंबकीय फ्लक्स का ऐसा ही मात्रक है वेबर। और चुंबकीय फ्लक्स घनत्व या चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है वो टेस्ला है। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व जिसे आप चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी कहते हो उसका मात्रक टेस्ला है। चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है वो वेबर है। एक दोस्तों हेनरी मात्रक है, ये है चुम जो स्वप्रेरण और पारस्परिक प्रेरण पर जो मात्रक है स्वप्रेरण का पारस्परिक प्रेरण का वो हेनरी है, यानी प्रेरकत्व का मात्रक हेनरी है। सीजीएस पद्धति में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है गाउस, इसे प्राय ऑस्टेड भी कहा जाता है। तो गाउस है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता सीजीएस में, एसआई या एमकेएस में ये है आपके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है वो टेस्ला। नेक्स्ट अपना सवाल है P बराबर W बटा टी से न्यूमेरिकल पूछा है, यानी P का मतलब है शक्ति, पावर बराबर कार्य करने की दर शक्ति होती है, तो इस पर एक आंकिक था, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन पर आंकिक सवाल बता दिया आपको। नदी के किनारे नाव से कूदने पर नाव पीछे की ओर क्यों खिसक जाती है? अब चलती नाव में कोई या फिर स्थिर नाव, यदि आप उसमें जंप लगाते हो तो पीछे की डायरेक्शन में आप बल लगा रहे हो और आगे की डायरेक्शन में आप जा रहे हो, तो इस केस में नाव है वो पीछे खिसकेगी क्योंकि क्रिया आगे की ओर है और बल पीछे की ओर लग रहा है, तो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम लगेगा, जो न्यूटन की गति का तीसरा नियम के कारण नाव पीछे की ओर मूव करेगी।
एक सोलर ईयर में कितने वर्ष होते हैं? एक सौर वर्ष में एक वर्ष ही तो होता है। एक सौर वर्ष का यदि डे की बात करें तो लगभग तीन सौ पैंसठ दिन बटा एक बटा चार यानी तीन सौ सवा पैंसठ दिन। तो तीन तीन सौ पैंसठ दिन सात सात पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकेंड होती है एक सौर वर्ष में, जहाँ पर पृथ्वी का सूर्य की एक बार परिक्रमा करने में जो पूरा समय लगता है ना, वो ये है। पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा करने पर लगभग एक साल एक सोलर ईयर लेती है। नेक्स्ट अपना कैपिटल जी का वैल्यू पूछा है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान यानी कैपिटल जी का पूछा तो वो हो जाएगा छः पॉइंट छः सात गुणा दस की घात माइनस ग्यारह newton metre square पर के जी स्क्वायर। इसकी यूनिट से कंफ्यूज किया जाता है, ध्यान रखिएगा, रट लेना है। किसी नोड या जंक्शंस की तरफ जाने वाली धाराओं या नोड या उस नोड से दूर आने वाली और जाने वाली धाराओं का योग है। जैसे एक नोड है, दो धारा आ रही है I one और आई टू और दो वापस यहाँ पर जा रही है I three I four, तो आने वाली धारा और जाने वाली धाराओं का योग है ना वो बराबर होता है। ये कहता है किरचॉफ का नियम, किरखॉफ का हो, किरचॉफ का हो। किरचॉफ के यहाँ पर परिपथ के नियम की बात करें तो किरचॉफ का परिपथ का नियम में एक वोल्टता का नियम है, एक धारा का नियम है। अब जो वोल्टता का नियम है या फिर धारा का नियम की बात करें तो किरचॉफ का जो धारा का नियम वो ये कहता है कि जब जंक्शन हो, संधि हो, इसमें आने वाली धाराएं और जाने वाली धाराओं का योग इक्वल होता है। किसी नोड या जंक्शन की तरफ जाने वाली धाराएं और उस नोड से दूर जाने वाली धाराओं का योग है वो बराबर होता है, जैसे I one plus I four बराबर I two plus I three. तो ये जो किरचॉफ का धारा नियम है ना, ये नियम आवेश के संरक्षण पर के नियम पर डिपेंड है, आधारित है। और एक किरचॉफ का विभवांतर का नियम है जो ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है, यानी किसी घेरा या लूप के प्रति सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग शून्य होता है। तो जितने भी एक लूप में, एक लूप में जितने भी विभव का अंतर आ रहा है ना, उसका योग करेंगे तो वो जीरो आएगा, क्योंकि प्लस माइनस अंतर आएगा और योग करने पर क्या हो जाएगा, जीरो। जब तक विभवांतर नहीं होगा तब तक धारा प्रवाहित नहीं होगी। नेक्स्ट अपना रूट मीन स्क्वायर से सवाल पूछा गया है, यानी माध्य मूल मान प्रत्यावर्ती धारा का जो एसी है ना, एसी करंट, उसका वर्ग माध्य मूल मान पूछा, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू पूछी है। तो आई एसी जो आई का रूट मीन स्क्वायर वैल्यू है ना, वो होती है जो आई का शीर्ष मान है, धारा का शीर्ष मान है आई नॉट बटा रूट टू। तो ये होता है I R M S की वैल्यू। इस पर आधारित एक सवाल पूछा है न्यूमेरिकल का। अब सवाल कंटिन्यू करते हैं, सामान्य हिंदी के जो सवाल मिले हैं लगभग अट्ठारह सवाल, वो देखते हैं। तीन तेहरा करना मुहारे का अर्थ है, तीन तेहरा करना यानी बिखर जाना, तीन था तेहरा कर दिया, बिखर गई, तितर बितर हो गई। नेक्स्ट 2022 का हिंदी भाषा हेतु साहित्य अकेडमी पुरस्कार किसे दिया गया? 2022 में साहित्य अकादमी पुरस्कार जो हिंदी भाषा में दिया गया है ना, वो कवि बद्री नारायण को उनका कविता संग्रह तुमड़ी के शब्द के लिए दिया गया है। हिंदी भाषा में 2023 का साहित्य अकेडमी पुरस्कार संजीव को उपन्यास मुझे पहचानो के लिए दिया गया है।
नेक्स्ट अपना सवाल है, एक छंद से सवाल पूछा गया। अब छंद से जो सवाल पूछा है ना, उसका आंसर था बरवई छंद। तो बरवई छंद उसका आंसर था, तो उसका जो उदाहरण पूछा गया था सवाल, वो एग्जैक्टली जिनको पता बता सकते हो। बाकी थोड़ा इसको मैं समझा पाऊंगा आपको एक उदाहरण के द्वारा। तो उदाहरण जैसे वाम अंग शिव शोभित शिवा आधार श्रद सुवारिद में जनु तड़ित विहार। इसमें जो छंद है ना वो बरवे छंद है। तो बरवे छंद की विशेषता ये है कि बरवे अर्धसम मात्रिक छंद है। इसके प्रथम एवं तृतीय चरण में बारह बारह मात्राएं, जैसे कि ये आप पद देख पा रहे हो, इसका ये पहला चरण, ये दूसरा चरण और ये तीसरा चरण, ये चौथा चरण। तो इसके पहले और तीसरे चरण में मात्राएं ज़्यादा, तो आपको देख रही है पहले और तीसरे में कितनी कितनी मात्राएं, बारह बारह मात्राएं, बता दूंगा कैसे। और द्वितीय और चतुर्थ चरण में, यानी इन दोनों चरण में मात्राएं होगी सात सात। तो ये शुरुआत के पहला और तीसरा चरण बारह मात्राएं है क्या, तो आप यहाँ पर देखेंगे, इसी को उदाहरण लेते हैं, इसमें कितनी मात्रा है और इसमें कितनी है। वाम अंग शिव शोभित, अब वाम में कितनी मात्रा है, दो मात्रा, म में एक मात्रा है, तो ये दो एक, ठीक है। अंग में कितनी है, अ और अ, ये दो मात्रा, और ग में सिर्फ एक ही है। शिव में ई की एक ही मात्रा है और व में भी अ की एक मात्रा है। शोभित में अ और ओ की दो मात्रा है और भी में ई की मात्रा एक ही, त में अ की मात्रा एक। इसी प्रकार शिवा, इसमें कितनी मात्रा है, एक मात्रा, और व में अ है ना तो दो मात्रा हो जाएगी। अदार में अ में एक मात्रा है, दार में आ में दो मात्रा, र में एक मात्रा, तो ये एस का मतलब दो मात्रा इसमें। तो इसमें आप देखेंगे ना, इसमें टोटल मात्रा कितनी, दो और एक तीन, तीन और दो पाँच, एक छः, सन और दो आठ, आठ और दो दस, दस और दो बारह। तो प्रथम पद में बारह मात्रा, इसमें कितनी है, दो और एक तीन, तीन एक चार, चार और दो छः, छः एक सात, सात मात्रा। दूसरे पद में सात, प्रथम बारह दूसरे में सात। इसी प्रकार से आपको एग्जाम में सवाल पूछा गया वो मात्रा थी, तो वो बरवे छंद का उदाहरण, किसका, बरवे छंद का। नेक्स्ट अपना है विरोधाभास अलंकार कौन सा है। विरोधाभास अलंकार की बात करें तो जहां बाहर से तो विरोध जाना जान पड़े किंतु यथार्थ में विरोध न हो, यानी वास्तविक विरोध न होने पर भी आपको लगेगा कि कहीं ना कहीं विरोध हो रहा है, वास्तविक विरोध नहीं है फिर भी विरोध का आभास हो, वहां विरोधाभास अलंकार है। विरोध है नहीं एक्चुअल में, लेकिन आपको लग रहा है कि विरोध हो रहा है। जैसे कि जब से है आंख लगी तब से न आंख लगी, तो जब से लग रहा कि एक बार तो कह रहा कि आंख लगी, फिर बोल रहा न लगी, तो एक्चुअल में विरोध नहीं हो रहा, इसका भाव अलग है। यानी जब से प्यार हुआ है तब से नींद उड़ गई, जब से है आंख लगी, जब से किसी प्रेमी को प्यार हुआ है तब से न आंख लगी, यानी तब से नींद उड़ गई है। तो इसमें लग क्या रहा है कि एक बार तो बोला आंख लगी, फिर बोला न आंख लगी, तो एक्चुअल में वास्तविक विरोध नहीं है, भाव के आधार पर विरोध विरोध नहीं है, लेकिन आपको विरोध का आभास हो तो वहां पर विरोधाभास अलंकार है। इसी प्रकार से अथाह पानी रखता है ये सूखा सा गात्र, इसमें भी विरोधाभास है। अभी अभी में कौन सा क्रिया विशेषण, अब क्रिया विशेषण से भी लगातार सवाल आ रहे हैं, तो चार जो क्रिया विशेषण के भेद है वो बता देता हूँ। अब ये अभी अभी मैं समय बता रहा, काल बता रहा, तो कालवाचक क्रिया विशेषण, जहां पर क्रिया की विशेषता में काल का आपको आभास हो, जैसे समय आपको बता रहा हो, अब कब, समय कब है, अब, तब, जब, कब, परसों, कल, पहले, पीछे, कभी, अब तक, अभी अभी, तो बार बार ये समय का आभास बताता है तो कालवाचक है, बार बार भी कालवाचक है। रीतिवाचक क्रिया विशेषण की बात करें तो रीति कैसी है, ढंग कैसा, उसमें करने की विधि क्या है, गलत, ध्यान से, सचमुच, ठीक, अवश्य, यथासंभव, ऐसे वैसे, सहसा, तेज, सच, अतः, इसलिए, क्योंकि, नहीं, मत, कदापि, तो, हो, मात्र भर आदि, ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण के टर्म है। स्थानवाचक में जहाँ पर जगह का स्थिति का पता हो, यहाँ, वहाँ, कहाँ, जहाँ, सामने, नीचे, ऊपर, आगे, भीतर, बाहर, ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। और परिमाणवाचक की बात करें, कितनी क्वांटिटी है, बहुत, अधिक, अधिकाधिक, पूर्णतया, सर्वथा, कुछ, थोड़ा, काफी, केवल, यथेष्ट, इतना, उतना, कितना, थोड़ा थोड़ा, तिल तिल, एक एक करके, पर्याप्त आदि, जितना कुछ, तो ये परिमाणवाचक विशेषण क्रिया विशेषण है। नेक्स्ट अपना है अपभ्रंश भाषा में कितने लिंग होते हैं। तो संस्कृत भाषा के बाद जो भाषा थी अपभ्रंश भाषा, जिससे हिंदी बनी, तो अपभ्रंश भाषा में कितने लिंग होते हैं? संस्कृत में प्राकृत भाषा में तीन लिंग थी, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। लेकिन अपभ्रंश भाषा में दो ही लिंग है, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। कुछ विद्वान अपभ्रंश के दो रूप मानते हैं, पश्चिमी और पूर्वी। एक्चुअल में अपभ्रंश के सात रूप हैं, सुरसेनी, पेशाची, ब्राचड, महाराष्ट्री, मागधी, अर्धमागधी, खस। मीरा द्वारा रचित ग्रंथ के कितने भाग हैं? मीरा के चार भाग है ग्रंथ की रचना, चार ग्रंथों की रचना मीरा ने की थी। तो मीरा ने नरसी जीरो मायरा, ये एक इनका ग्रंथ था। एक्चुअली मीरा ने आपने खुद ने कुछ नहीं लिखा था, लेकिन वो हमेशा कृष्ण भक्ति में लीन रहती थी और ये पद गाती थी, और ये पद बाद में कलांतर में लोगों ने लिख दिए उनके पद जो गाए हुए थे। तो नरसी जीरो मायरो, गीत गोविंद टीका, राग गोविंद, राग सोरठा के पद, ये मीरा के चार ग्रंथ हैं। इसके अलावा मीराबाई के गीतों का जो संकलन किया गया, जो गाए गए गीत किसी ने संकलन किए एक साथ, वो मीराबाई की पदावली नामक से किया गया है। पालक का स्त्रीलिंग क्या होगा? जिस भी कैंडिडेट को पता है या फिर विकल्प पता है तो कमेंट सेक्शन में बताना। पालक यानी जो पालन करता है, यानी उसकी परवरिश करता है, पालता है। नेक्स्ट है घड़ो पानी पड़ना मुहावरे का अर्थ। घड़ो पानी पड़ना, चिकना घड़ा होना यानी शर्मिंदा होना, निर्लज हो जाना, बेशरम होना। ये तो चिकना घड़ा तो निर्लज और बेशरम और शर्मिंदा ये दो अलग है। घड़ो पानी पड़ना यानी शर्मिंदा होना, शर्मिंदगी महसूस होती है उनको, लेकिन जब निर्लज हो जाए, उस शर्मिंदगी महसूस ही न हो, बेशरम हो जाए, तो वो चिकना घड़ा होना, और घड़ो पानी पड़ना शर्मिंदा होना। नेक्स्ट है कांटा का विशेषण क्या होगा? तो कांटा का जो विशेषण है वो कंटीला है, कांटा का विशेषण कंटीला। विधवा का विलोम है सधवा। नेक्स्ट है उन्नीस में मैथिली चरण गुप्त को कौन सा अवार्ड मिला? पहला जो पद्म भूषण है, पद्म अवार्ड की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई और प्रथम जो पद्म भूषण में ही मैथिली चरण गुप्त को ये अवार्ड मिल गया था पद्म भूषण। मैथिली चरण गुप्त की रचनाओं से पहले एग्जाम में सवाल भारत भारती का आ चुका है, तो भारत भारती रचना किसकी है? मैथिली चरण गुप्त की है। और जयद्रथ वध का भी आया हुआ सवाल है, तो जयद्रथ वध और भारत भारती दोनों ही रचनाएं गुप्त जी की। इसके अतिरिक्त रंग में भंग, पंचवटी, साकेत, यशोधरा, निर्झर, नहुष, मातृभूमि, ये मैथिली चरण गुप्त की रचनाएं हैं। ऐच्छिक का विलोम आपको पूछा है तो ऐच्छिक है, इसका है अनैच्छिक। सारंग के अनेकार्थी शब्द कौन से? अब सारंग के अनेक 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 अर्थ हैं, जैसे कि सारंग का मतलब एक चंद्रमा भी है, एक हाथी भी है, भौरा भी है, कोयल, मोर, सर्प, बादल, चातक, धनुष, शंख, कामदेव, ये सभी सारंग के अर्थ हैं। जैसे कि सारंग ने सारंग गयो, सारंग बोलियो आए, जो सारंग सारंग कहे, सारंग मुख ते जाए। एक यहाँ पर सारंग मोर को बता रहा है कि मोर ने, और दूसरा सारंग सर्प को पकड़ लिया। सारंग ने सारंग गयो यानी मोर ने सारंग दूसरा कौन सा सर्प को पकड़ लिया। सारंग बोलियो आए, तभी सारंग यानी बादल आकर गरजने लग गया। और जो सारंग सारंग कहे सारंग मुख ते जाए, यानी सारंग जो मोर और बादल का बोलकर स्वागत करें, तो मोर बादल का बोलकर स्वागत करें तो सारंग यानी मोर के मुख के सर्प निकल जाएगा। तो यहाँ पर मोर ने क्या किया, सर्प ले लिया और बादल गरजने लगा। यदि मोर बोलकर बादल का स्वागत करेंगे तो सर्प जो पकड़ा है वो वहां से निकल जाएगा। तो ये सारंग ने सारंग गयो, सारंग बोलियो आए, जो सारंग सारंग कहे सारंग मुक्ते जाए। हृदय और हृदय में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर ये वाला हृदय है ना, वो शुद्ध है। नेक्स्ट है गाय का पर्यायवाची शब्द बताइए। गाय को गऊ भी कहते हैं, धेनु कहते हैं, पयस्विनी भी कहते हैं, सुरभि भी कहते हैं, माहेही, दोहती, गोरी, ये सभी गाय के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट अपना राग दरबारी किसकी रचना है? राग दरबारी दोस्तों श्री लाल शुक्ल की प्रसिद्ध व्यंग्य रचना है और इस रचना हेतु राग दरबारी रचना के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड भी उन्नीस सौ उनहत्तर में श्री लाल शुक्ल को मिल चुका है। अंतिम सवाल, व का उच्चारण स्थान क्या है? तो व का उच्चारण स्थान है दंतोष्ठीय, दंत और ओष्ठ व। अब यहाँ पर उच्चारण स्थान आप देख सकते हो, ये स्वर के उच्चारण स्थल है, उसके बाद व्यंजन के हैं और ये अंतस्थ और उष्म आप देख पा रहे हो। तो कंठ, कंठ में स्वर आपके अ आ जाएंगे, व्यंजन क ख ग घ अंग ये कंठ के हैं और इसमें अंतस्थ कुछ भी नहीं है। और कंठ में उष्म में ह और अ कंठ के हैं उष्म में। तालु की बात करें, ई ई ये तालु के हैं, च छ ज झ ञ य और श, ये आपके हैं तालव्य, और इसमें भी कौन से उष्म के हैं कौन से अंतस्थ हैं वो भी आप देख पा रहे हो। नेक्स्ट मुर्दा के री है और व्यंजन में ट ठ ड ढ ण र और श, ये है मूर्धा के। दंत के हैं री त थ द ध न ल और स। ओष्ठ के उ उ प फ ब भ म, ये ओष्ठ के हैं। नासिका के अ अंग य ण न म, ये नासिका के। कंठ तालु के ए आई, कंठोष्ठियों के ओ आउ, दंतोष्ठियों के व जो आपको पूछा। तो ये कुछ उच्चारण स्थल भी आपके कवर होते हुए, तो यहाँ से आपके हिंदी जीके साइंस का एक साथ ही मैंने फ़र्स्ट शिफ्ट जो UP Police में पूछा है रेडियो ऑपरेटर के आज 3 फेब को सवाल बता दिए हैं। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आपका एग्जाम कब है और कौन से शिफ्ट में है वो भी आप बता देना कमेंट सेक्शन में। जब भी एग्जाम होता है अपने शिफ्ट में पूछे के सवाल टेलीग्राम पर आप सेंड कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने की, जहाँ पर इससे जो वीडियो की पीडीएफ फाइल भी अवेलेबल हो जाएगी। न्यू कैंडिडेट जो टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हो, प्रीवियस ईयर के पेपर अटेम्प्ट करना चाहते हो, तो वहाँ पर TTGK कूपन कोड यूज़ करके आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट का फायदा उठा सकते हो। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।